अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, यदि आप कुवैत में रहते हो और कुवैत के अहम तरीन खबरों से हमेशा वाकिफ़ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना स्किप का पूरा देखिए। चैनल पर नए हो या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा फ्री में दोस्तों मिलती रहे। तो साथियों, आज की वीडियो में सबसे पहली जो खबर साथियों आ रही है वो कुवैत से जीडीपी को लेकर आ रही है। तो दोस्तों, जैसा कि आप लोग को पता है कि पूरे कुवैत में पार्शियल लॉकडाउन लगाया था कोरोना पेंडेमिक की वजह से, लगभग दो सालों तक वहाँ पे लॉकडाउन लगा रहा, जिसकी वजह से जी वहाँ के जीडीपी में काफ़ी ज़्यादा गिरावट आई है। लगभग नौ परसेंट की गिरावट आई है दो सालों के अंदर। बताया ये जा रहा है कि हर साल वहाँ पे तीन से चार परसेंट की जीडीपी लगातार घटती रही। पहले साल दोस्तों ऑयल कम ऑयल सेक्टर से तीन पॉइंट पाँच का जीडीपी घटा है घटा है। सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव स्टैटिक्स की तरफ से चार पॉइंट चार और ये बताया गया है कि दोस्तों यहाँ पे स्टैटिक जो सो इन्फ्लेशन होता है उसमें चार पॉइंट थर्टी परसेंट का घाटा हुआ है। कुल मिला के लगभग नाइन पॉइंट नाइन परसेंट वहाँ पे जीडीपी घटी है लगभग उन्नीस बीस और इक्कीस के दौरान। अगली खबर दोस्तों जो आ रही साथियों बताना चाहूँगा मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन की तरफ से आ रही। मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन की तरफ से कल के दिन ये बताया गया कि वहाँ पे कोई एग्ज़ाम को दोस्तों कैंसिल कर दिया गया था। कैंसिल करने का रीज़न ये था कि वहाँ पे एग्ज़ाम का पेपर जो है वो लीक हो गया था, जहाँ पे प्रिंटिंग का काम होता है वहाँ पे, जिसके वजह से दोस्तों ये ये बातें बाहर लीक हो गई, जिसके वजह से दोस्तों एग्जाम को कैंसिल कर दिया गया। मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के के जो हेड है डॉक्टर अली अल याकूब साहब की तरफ से ये बातें बताई गई। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है M N T C sin to fix labour shortage. दोस्तों जैसा कि आप लोग को पता है कि कुवैत में वहाँ पे एक्सपर्ट की काफ़ी ज़्यादा कमी हो रही है, यानी वहाँ पे काम करने वाले वर्करों की, खास तौर पे वहाँ पे डोमेस्टिक वर्कर की काफ़ी ज़्यादा कमी है। जब से कोरोना वायरस आया तब से अब तक वहाँ पे बयालीस हज़ार जो कोरोना वहाँ पे जो एक्सपर्ट थे जो कि जो कि डोमेस्टिक सेक्टर्स में काम करते थे वो लोग छोड़ के अब तक जा चुके हैं, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा वहाँ पर दिक्कतें हो रही है। तो इसको लेकर वहाँ पर बोला गया कि जल्द से जल्द नए वीज़ा को इशू किया जाए ताकि वहाँ पर जो शॉर्टेज हो रही वर्करों की वो, वो पूरी की जा सके। अगली खबर की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है एमओई की तरफ से आ रही है। तो दोस्तों एमओई की तरफ से मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन की तरफ से बहुत ही अच्छी पहल की गई है। वहाँ पे दोस्तों जितने भी वहाँ कॉलेज बड़े बड़े स्कूल वगैरह हैं, स्कूल वगैरह है, कॉलेजेस वगैरह है, यूनिवर्सिटी वगैरह है, वहाँ पे लगभग पचपन हज़ार एसी को देने का दोस्तों वादा किया गया है। यानी दोस्तों सभी स्कूलों में एसी लगाया जाएगा ताकि बच्चों को वहाँ पे पढ़ने में थोड़ी सहूलियत हो सके। वहाँ पे गर्मी काफ़ी ज़्यादा पड़ती है, आपको तो पता ही होगा जो लोग वहाँ पे कुवैत में आप लोग रह रहे हो। तो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन की तरफ से पचपन हज़ार एसी देने का बातें कही गई। दोस्तों अगली खबर दोस्तों जो आ रही साथियों national assembly entry and defence committee की तरफ से आ रही। दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया था कि वहाँ अभी थोड़ी देर पहले बताया कि डोमेस्टिक वर्करों की काफ़ी ज़्यादा कमी है, जिसको लेकर प्रपोजल रखा गया था कि नए डोमेस्टिक वीज़ा को जल्दी से जल्दी इशू किया जाए ताकि वहाँ पे जो इकतालीस हज़ार डोमेस्टिक वर्कर जो छोड़ के चले गए हैं उसकी वहाँ पे पूर्ति की जा सके। तो दोस्तों इस इस प्रपोजल को एक्सेप्ट कर लिया गया है और डोमेस्टिक वर्करों को लाने की दोस्तों जो नया वीज़ा इशू करने की जो बातें हो रही थी उसे अब इशू कर दिया जाएगा। अगली खबर दोस्तों जो आ रही साथियों, वो एशियन महिला को वहाँ पे गिरफ्तार किया गया। पब्लिक सिक्योरिटी पर्सनल डिपार्टमेंट की तरफ से एक एशियन महिला को इसलिए गिरफ्तार किया गया क्योंकि वो अल अहमदी एरिया में एक फैक्ट्री में लिक्विड बना रही थी, यानी शराब बना रही थी। लगभग 200 बॉटलों को जब्त किया गया। जैसा कि वीडियो के स्क्रीन पे फोटो आप देख सकते हैं, यही वो महिला थी जो शराब बनाने का काम करती थी। फिलहाल इसे गिरफ्तार कर लिया गया। गिरफ्तार करके कानूनी कार्रवाई इस पर की जा रही है। अगली खबर दोस्तों जो आ रही मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर की तरफ से आ रही। कल के दिन 24 घंटा के अंदर 21 एशियन लोगों को और अरबी लोगों को पकड़ा गया रेसिडेंस वायलेशन के जुर्म में और भीख मांगने के आरोप में। फिलहाल दोस्तों जिनकी वीडियो स्क्रीन पर फोटो देख रहे जितनी महिलाएं हैं वो सभी की सभी भीख मांग रही थी, जितने मर्द आपको दिखाई दे रहे हैं वो रेसिडेंस वायलेटर थे। सभी को गिरफ्तार करके कानूनी कार्रवाई की जाएगी। तो ये कुछ अपडेट्स थी, कुछ खबरें थी जो कि कुवैत से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि और भी लोगों को इसकी जानकारी हो सके। मिलते साथियों नेक्स्ट वीडियो पर। अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर।